Good morning all of you. आप सभी थंबनेल को देख करके समझ गए होंगे कि आज हम किस बारे में चर्चा करने वाले हैं। तो हमारे चर्चा का विषय आज का है कि कैसे बृहस्पति ने छीना शनि से राजा की उपाधि। यहाँ पे राजा की उपाधि का अर्थ हुआ कि कैसे नंबर वन होने का ताज छीन लिया है। तो आखिर शनि किस चीज में नंबर वन पे था, बृहस्पति ने कैसे उसका ताज छीना है और बृहस्पति नंबर वन में अब किस चीज पे पहुंचा है, इसके बारे में हम विस्तार रूप से चर्चा करेंगे। तथा इसके अलावा हम देखेंगे कि यह हमारे लिए क्यों महत्वपूर्ण है तथा बृहस्पति यानी कि जुपिटर और saturn यानी कि शनि से संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण फैक्ट्स जो हमारे एग्जाम में बहुत ही महत्वपूर्ण है उन सभी के बारे में भी आज हम चर्चा करने वाले हैं आज की क्लास में। तो मेरा नाम है गौरव मिश्रा और आप देख रहे हैं gyanxp यूट्यूब चैनल। तो आइए शुरू करते हैं हम आज की क्लास। तो आज की क्लास क्या है, कैसे बृहस्पति ने छीना शनि से राजा की उपाधि। जैसा कि आपको पता है कि अगर हम शनि के बारे में बात करें तो शनि सूर्य से दूरी के अनुसार छठे नंबर का ग्रह है, राइट। क्या सूर्य शनि के अनुसार दूर शनि सूर्य से दूरी के अनुसार शनि छठे नंबर का क्या है, ग्रह है, जिसे कि हम नंगी आंखों से देख सकते हैं। अगर हम बात करें तो शनि के क्या हुए थे, पहले आपके बासठ के आसपास उपग्रह हुआ करते थे, लेकिन दो हज़ार उन्नीस में जब शनि के अचानक से बीस नए उपग्रह ढूंढे गए तो शनि के उपग्रहों की संख्या कितनी हो गई आपके वर्तमान में तिरासी है, तो कुल इतनी संख्या हो गई। और इसी के साथ जो शनि था वो सौरमंडल में सबसे ज्यादा उपग्रहों वाले ग्रह के रूप में जाना गया। और जब एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता था कि सर्वाधिक उपग्रहों वाला ग्रह कौन सा है तो हम शनि को आंसर करके आते थे। लेकिन हाल ही में क्या हुआ है, एक नया रिसर्च हुआ है और नए रिसर्च के अनुसार बारह नए उपग्रह ढूंढे गए हैं, लेकिन किसके, तो जुपिटर यानी कि बृहस्पति महोदय के नए बारह उपग्रह ढूंढे गए हैं। और इसी के साथ इसके कुल उपग्रहों की संख्या देखा जाए वर्तमान में कितनी हो गई है तो बानवे यानी कि बानवे उपग्रह हो गए हैं। और इसी कारण से जो अभी तक शनि हो रहा था तो शनि की जगह पे क्या बृहस्पति सर्वाधिक उपग्रहों वाला ग्रह हो गया। तो इसीलिए हमने टाइटल डाला था कि कैसे राजा बनने का पद छीन लिया है। कहते हैं ना कि बाप बाप होता है, बात वही है कि पहले दो हज़ार उन्नीस से पहले उन दो हज़ार उन्नीस से पहले बृहस्पति आपका सर्वाधिक उपग्रहों वाला ग्रह हुआ करता था, लेकिन कुछ सालों के लिए शनि मह, महो, महोदय क्या किए, बृहस्पति से ये तमगा छीन लिए नंबर वन होने का और खुद पहन करके बीस नए उपग्रह ढूंढे और खुद पहन करके बैठ गए। लेकिन फिर से बृहस्पति ने क्या किया, बृहस्पति ने नए बारह बच्चों को पैदा किया और बोला कि भैया सबसे ज्यादा बच्चे तो मेरे ही रहेंगे, और कुल बानवे बच्चों के साथ सर्वाधिक उपग्रहों वाला ग्रह बन गया। अब हम देखेंगे शनि और बृहस्पति से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं।
क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि वह अंतिम ग्रह कौन सा है जिसे हम नंगी आंखों से देख सकते हैं। तो आपको पता है कि सूर्य से दूरी के अनुसार ग्रहों का क्रम देखा जाए तो सबसे पहले आपका बुध आता है, बुध, शुक्र, शुक्र के बाद क्या आता है पृथ्वी, फिर मंगल, फिर बृहस्पति और फिर शनि। तो शनि आपका छठे नंबर का ग्रह है और शनि आपका अंतिम वह ग्रह है जिसे कि हम नंगी आंखों से देख सकते हैं। और शनि का घनत्व इतना ज्यादा कम है कि अगर हम इसे पानी के ऊपर रख दे तो पानी पर भी ये तैर सकता है। और शनि को छल्ले वाला ग्रह के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि शनि के चारों ओर एक वलय पाया जाता है। अब वहीं अगर हम बृहस्पति के बारे में बात करें तो बृहस्पति सर्वाधिक उपग्रहों वाला ग्रह अब बन चुका है और इसी के साथ यह सबसे बड़ा ग्रह भी है, यानी कि सोलर सिस्टम का सबसे बड़ा ग्रह की बात करें तो कौन सा है, बृहस्पति है। और इसका जो उपग्रह है गैनीमीड, वह आपके सौरमंडल का सबसे बड़ा उपग्रह भी है। तो ये थे कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट जो कि हमने आपको बताया। इसी के साथ अगर आप एमटीएस बैच की तैयारी करना चाहते हैं तो एमटीएस का फ्री बैच जिसका नाम है सुभाष बैच, आप इस बैच से ज्वाइन हो सकते हैं, जिसका टैगलाइन है परीक्षा से सफलता तक। यह बिल्कुल फ्री बैच है जो कि आपके यूट्यूब चैनल और एप्लीकेशन दोनों माध्यमों से चलाया जा रहा है। अगर आप हमारे एप्लीकेशन को ज्वाइन करते हैं तो इसमें लाइव क्लास के अलावा आपको टेस्ट सीरीज मिलेंगे, वीडियोज मिलेंगे, बहुत सारे ई नोट्स मिलेंगे तथा आपको सभी क्लास की डाउट सेशन क्लासेस भी मिलेंगे, जिससे कि आप हमारे सभी टीचर्स से डायरेक्टली इंटरेक्ट कर सकते हैं और कोई भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं। I hope आज की क्लासेस आपको पसंद आई होगी, समझ में आई होगी। यदि आप इसका पूरा देखना चाहते हैं कंप्लीट सोलर सिस्टम के बारे में तो आप हमारे Foundation Batch को जाकर के देख सकते हैं, उसके प्लेलिस्ट में सारे वीडियोज पड़े हुए हैं। और यदि आप एमटीएस की तैयारी करते हैं तो एमटीएस का जो प्लेलिस्ट है ज्योग्राफी का, वहां पर भी पड़ा हुआ है, तो वहां पर भी जाकर के देख सकते हैं। I hope आपको अच्छा लगा होगा। अगर बेहतर लगा हो तो जरूर कमेंट सेक्शन में जाकर के बताइएगा कि आपको क्लासेस कैसी लगी। हमारे वीडियो को शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और चैनल को सपोर्ट करिए। फिर मिलते हैं हम अगली वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।